Hello friends, data structure के लेक्चर नंबर 24 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं traversing of a binary tree. Binary tree पर डिस्कशन पिछले दो तीन लेक्चर से हम लोग कर रहे हैं। आज हम लोग देखेंगे कि कोई भी बाइनरी ट्री है तो उसको विजिट कैसे किया जाए। एक एक आइटम पर हम अगर जाना हो तो क्या-क्या तरीके हैं, कैसे उनको विजिट किया जा सकता है, क्या उनका एल्गोरिदम होगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो किसी भी बाइनरी ट्री में विजिट करने का हमारे पास तीन तरीका है। सबसे पहला तरीका है Pre order, दूसरा तरीका है In order, तीसरा है Post order. इस ऑर्डर को ध्यान में रखेंगे। इन तीनों ही ऑर्डर में एक बात ध्यान में रखनी है कि ये जो ट्री है, इस ट्री में विजिट करने का थोड़ा सा हमारा पाथ तो सेम रहेगा, लेकिन जो एलिमेंट है उनको कैसे हम रिकॉग्नाइज करेंगे, कैसे कलेक्ट करेंगे, उस कलेक्शन के ऑर्डर में अंतर है। Pre order कहता है पहले रूट को आप पिकअप कीजिए, फिर उसके लेफ्ट साइड में जाइए, फिर राइट में जाइए। मतलब सीधा है कि अगर हम गौर से देखें इस ट्री को, या छोटा ट्री हम बना लेते ज़्यादा बेटर है। एक और ट्री हम बना लेते हैं, ये बी और सी, एकदम सिंपल सा ट्री है और इसको विजिट करना है Pre order में। तो Pre order कहने का मतलब यहाँ होगा पहले ए पर जाएंगे आप, उसके लेफ्ट साइड में फिर बी पर जाएंगे, फिर सी पर जाएंगे। इस तरह से कलेक्ट करेंगे एलिमेंट को। और इसी ट्री को अगर In order करना हो तो In order क्या कहता है, first you pick up the left sub tree, then root और then right. और अगर Post order की हम बात कर लें सेम ट्री पर, तो Post order में लेफ्ट यहाँ भी है, then right, then root. बस इतनी छोटी सी बात आपको समझ लेनी है। अब ये तो सिंपल सा ट्री है जिसके दो ही चाइल्ड है, एक रूट है, दो लीफ नोड है, लेकिन ट्री तो हमारा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, मैथमेटिकल नोटेशन हो सकते हैं, सिंपल एलिमेंट हो सकते हैं जिनको हम अल्फ़ाबेट ऑर्डर, अल्फ़ाबेट के रूप में दिखा रहे हैं, या कुछ भी हो सकता है, कोई भी एलिमेंट हो सकता है।
सवाल है कि इसी रूल को फॉलो करते हुए बड़े-बड़े ट्री में आप विजिट कैसे करेंगे, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। और इसके लिए एल्गोरिदम क्या होगा, तो सबसे पहला एल्गोरिदम हमने लिखा है, ये एल्गोरिदम है Pre order का। Pre order एल्गोरिदम बहुत ही सिंपल है। आप सबसे पहले देखिए हम क्या करेंगे, step one, repeat step two to four while tree is not null. मतलब जब तक उसमें एलिमेंट है तब तक टू टू फोर को आप रिपीट करते रहे, क्योंकि एक बार में एक ही एलिमेंट आप सर्च करेंगे। तो सबसे पहले Pre order की अगर बात होती है तो हम क्या करते हैं, रूट को कलेक्ट करते हैं, रूट से स्टार्ट करते हैं। राइट ट्री बराबर डेटा, ट्री में ट्री एक data structure होगा, स्वाभाविक है कि ट्री को कहीं ना कहीं अरेंज करना हो तो या तो हम एरे की बात करेंगे, स्टैक की बात करेंगे, क्यू की बात करेंगे, लिंक लिस्ट की बात करेंगे। यही तो स्ट्रक्चर है डेटा स्टोर करने के। और इसमें से किसी भी स्ट्रक्चर में सबसे पहले अगर ट्री में होगा तो पहले हम डेटा यहाँ पर डाल रहे हैं, वो डेटा कौन सा होगा, निश्चित रूप से रूट का होगा। स्टार्ट हम रूट से कर रहे हैं और सबसे पहले ट्री में डेटा प्लेस कर रहे हैं। इसके बाद Pre order फंक्शन को कॉल करेंगे और ट्री के हम किधर मूव करेंगे, नेक्स्ट हमारा मूव होगा लेफ्ट। तो रूट से हम कहाँ मूव कर रहे हैं, लेफ्ट। लेफ्ट फंक्शन में अब जाएंगे तो लेफ्ट में जो भी डेटा होगा हम उसको कलेक्ट करेंगे। इस फंक्शन के बाद बाहर आएंगे तो फिर Pre order में ट्री फंक्शन में जाएंगे और राइट को कॉल करेंगे। अब इस तरह से हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। अगर मान लेते हैं हमने रूट को कलेक्ट किया, आगे मूव किए, वहाँ भी रूट मिला, तो फिर उस रूट को फिर से रिपीट करेंगे, टू टू फोर बार बार रिपीट करेंगे जब तक ये सारा ट्री के एलिमेंट को हम विजिट ना कर लें, और उसके बाद लूप को एंड करके हम बाहर आ जाएंगे। ये बेसिक डिफरेंस है। और अगर हम बात करें तो सेम फंक्शन यही होगा अगर हम In order की बात कर लें। देखिए एल्गोरिथम तो हमने Pre order का बनाया है, अब यहाँ पर सारे स्टेप को रिपीट न करते हुए हम Pre order की बात करें, सॉरी In order की। In order में क्या होगा, ये तो सब में कॉमन है, स्टेप सिर्फ टू थ्री फोर की बात है। तो स्टेप टू में देखिए वन हम वैसे ही लिखेंगे, स्टेप टू में हम लिख देंगे In order ट्री लेफ्ट फंक्शन को कॉल कर लेंगे। इसके बाद स्टेप थ्री राइट बराबर data, step four In order right. अब फिर ये कॉमन है, end of if S end. ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और अगर हम Post order की बात कर लें तो यहाँ भी कॉमन पार्ट तो कॉमन पार्ट होगा, तो इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। केवल ये बीच के तीन स्टेप जो होंगे, देखिए स्टेप टू, अब यहाँ पर Post order की बात हो रही है, तो देखिए post order left, step three post order tree में मूव करेंगे राइट, और स्टेप फोर राइट ट्री बराबर डेटा। तो एल्गोरिदम आपका ये हो गया Pre order, जिसमें ये तीन स्टेप जो है वो इनमें भी जोड़ लेंगे आप, इसमें भी जोड़ लेंगे, तो आसानी से ट्रेवर्सिंग का काम आप कर सकते हैं और इसका एल्गोरिदम आसानी से याद रखा जा सकता है। ये बेसिक कॉमन पॉइंट है जो आपको याद रखने हैं। अब ज़रा सा एग्जाम्पल के तौर पर कुछ और काम करने की हम कोशिश करें।
हम थोड़ा सा इसमें समझ लें ताकि आपको दिक्कत ना हो। इस ट्री को एग्जाम्पल के तौर पर, अब ये तो बात हो गई छोटे से ट्री की, तो छोटे से ट्री से थोड़ा और बड़ा ट्री पर भी हम लोग प्रैक्टिस कर लें ताकि कोई दिक्कत ना हो। अब जरा सा इस ट्री की बात करें, ट्री वन, ये है ट्री टू। ट्री वन में अगर हमें Pre order Traversal में डेटा अरेंज करना है तो क्या करेंगे, रूट लेफ्ट राइट। तो पहले देखिए हम क्या लिखेंगे, रूट, रूट से लेफ्ट की तरफ मूव करेंगे, फिर यहाँ पर हमको मिला रूट। इसके बाद आए, अब कोई रूट नहीं है तो left, then right, A visit B, फिर आगे बढ़ेंगे, फिर मल्टीप्लिकेशन सी एंड डी। ये हमारा Pre order Traversal का एलिमेंट है, हमने Pre order में इसको विजिट किया है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और अगर In order की बात हो तो In order में लेफ्ट देन रूट राइट। अब देखिए ट्री वही है, हमारा ऑर्डर ऑफ एलिमेंट बदलेगा क्योंकि अब हम विजिट दूसरे तरीके से कर रहे हैं, अब हम विजिट In order मोड में कर रहे हैं। तो सबसे पहले अब आएँगे लेफ्ट, लेफ्ट देन रूट, ये minus B plus C multiplication D. Normal जो एक्सप्रेशन होता है हमारा mathematical expression high order language में जो हम लिखते हैं वो यही In order एक्सप्रेशन होता है। ये इसी एक्सप्रेशन का ट्री रिप्रेजेंटेशन है। अगर हम Post order विजिट करें तो Post order विजिट में देखिए सबसे पहले हम यहाँ से विजिट करेंगे, सबसे लेफ्ट में आएँगे A then B then root. अब ये पूरी तरह से लेफ्ट हो गया, तो लेफ्ट के बाद क्या है, देन राइट। अब इस पर नहीं जाएँगे, हम राइट में जाएँगे। राइट में भी जाएँगे तो राइट में सबसे लेफ्ट में आए सी डी। अब इस डी को जरा हम स्मॉल कर दें ताकि दिक्कत ना हो, C D then multiplication then plus.
एग्जामिनेशन में कुछ इसी तरह के एक्सप्रेशन हो सकता है कोई आपसे पूछ दिया जाए, और हो सकता है ट्री नहीं बनाया जाए, आपको कन्वर्ट करना हो। जनरली कन्वर्सन के जो टेक्निक है उसमें एक बात एग्जामिनेशन में खास करके अगर पूछा जाता है तो In order के साथ आपको Pre order दिया गया होगा, आपको बोला जाएगा Post order में कन्वर्ट कर दीजिए, या In order और Post order होगा, आपको Pre order में कन्वर्ट करना होगा। अब इस बात को ध्यान में रखिए, जरा इस ट्री के सामने रख के अगर हम लोग कंसीडर करें तो देखिए हर स्थिति में जो In order है वो या Pre order दोनों की अगर हम बात करें तो आप गौर से देखेंगे Pre order और In order में, In order क्या कहता है, रूट बीच में होगा, Pre order कहता है रूट पहले होगा। तो जो ही आपको दोनों एलिमेंट मिलेंगे, आप इनको अगर जानते हैं तो आप आसानी से समझ लेंगे कि हमारा रूट क्या है, क्योंकि रूट से ही शुरू हो रहा है ये, और ये रूट यहाँ है। अब रूट अगर आपको पता चल गया तो रूट के लेफ्ट में कौन सा एलिमेंट है, राइट में कौन सा एलिमेंट है, ये भी पता चल गया आपको। और इसके बाद वेरिएबल देखेंगे, उसके रूट को पता करते चलेंगे, क्योंकि नेक्स्ट एलिमेंट अगर ए बी और माइनस है तो इसमें पहले क्या आएगा, रूट आएगा, क्योंकि इस विजिट में तो रूट ही है, तो ये रूट हो जाएगा, उसके बाद लेफ्ट राइट की बात होगी। तो आप इसको ज़रा सा प्रैक्टिस करेंगे, ये थोड़ा सा प्रैक्टिस ओरिएंटेड वर्क है, और अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो हमें नहीं लगता कि आपको कोई समस्या होगी, आप आसानी से इसको कर पाएंगे। आपको यही ध्यान रखना है कि किसी भी बाइनरी ट्री में traversal pre order, in order और Post order से आप कर सकते हैं। ये मेथड आपको याद रखना है कि लेफ्ट के बाद राइट होगा, ये तो सब में पता है, आपको ध्यान बिल्कुल नहीं देनी है, पहले लेफ्ट then right. सिर्फ पोजीशन कहाँ चेंज हो रहा है, रूट, Pre order में पहले, In order में बीच में, Post order में लास्ट में। इतना याद रखेंगे तो आप आसानी से कर पाएंगे। और प्रॉब्लम अगर हो तो उसका ट्री बना ले तुरंत, और ट्री के आधार पर ट्रेवर्सल से भी आप काम कर सकते हैं। इसी तरह ये ट्री टू जो हमने दिया है ये आपके लिए होमवर्क के तौर पर है, आप खुद से बनाने की कोशिश करेंगे। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होगी तो आप हमसे कांटेक्ट करेंगे, हम आपको इसका भी सॉल्यूशन दे देंगे। हमें नहीं लगता है कि कोई समस्या होगी। इसको अगर गौर से देखेंगे, वीडियो को बार बार रिपीट करके देखिए, समझ में आ जाएगी। इमीडिएट आसानी से इसको इस फॉर्म में In order, Pre order और Post order Traversal में आप अरेंज कर सकते हैं, आप आसानी से समझ सकते हैं। और इसके बाद ट्री के ऑपरेशन में, प्रोग्राम बनाने में आपको कोई समस्या नहीं होगी, हम ये मान के चलते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।